करके कि इसको दो दिन का अंदर गोली मारेंगे और ऐसी जगह गोली मारेंगे कि पता भी नहीं चलेगा।
हाँ। अच्छा। अच्छा।
उसका वीडियो भी है हमारे पास।
आपका
आप अंजलि के अंजलि के बच्चे को, अंजलि को और जो हम दो भाई हैं हमारे परिवार को मार डालिए आराम से कि आप और अपराध करेंगे तो आपका कुछ नहीं बिगड़ेगा, बस माल पानी देते रहिए, हाँ कुछ नहीं बिगड़ना है।
हाँ। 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 अच्छा। अच्छा। यानी अपराधी का मनोबल बढ़ाया जा रहा है।
हाँ भैया सारण में अभी एकदम यह चल रहा है। ये सिर्फ थाना प्रभारी सब ले दे के काम कर रहे हैं और मौत क्या हो जाएगा, इन्होंने सौदा कर दिया है हमारा कि आप मारिए हम कुछ नहीं करेंगे।
हाँ। हाँ। अच्छा।
दो गोली थाना प्रभारी के द्वारा बरामद भी किया गया।
अच्छा अच्छा।
जो फायरिंग करने वाला था उसका हूबहू शकल आकाश गिरी जो शशि भूषण गिरी का लड़का है उससे मैच करता है।
हाँ। हाँ। आज से दो दिन पहले हम लोग आए थे सूरज के घर पे और पता चला था सूरज के भाई और मम्मी और सब लोग बता रहा था कि कुछ दिन में कल या परसों कुर्की होगा और सच में कल कुर्की हुआ है। और मुझे पता चला है कि कुछ लोगों के द्वारा ये लोग भी फ़ोन किए थे कि हाँ कुर्की हो रहा है, लेकिन सच में कुर्की हुआ है या नहीं हुआ है। और भी सुनने में आ रहा है कि लगातार गोली पे गोली चल रहा है, दिन हो रात हो, कब किसको मारा जा रहा है अब तक कोई खुलासा नहीं हो रहा है। लेकिन इन लोगों का आरोप भी है, यहाँ के जो स्थानीय प्रशासन है उन पे आरोप कर रहे हैं। क्या आरोप कर रहे हैं, क्या हुआ था कल कुर्की हो रहा है ना यहाँ पे अपराधी के घर में?
सिर्फ फॉर्मेलिटी, कोई कुर्की नहीं। सामने आप देख सकते हैं सिर्फ एक दरवाजा निकाला गया है, बाकी खिड़की सब कुछ ज्यों का त्यों है, बाकी सब सामान ज्यों का त्यों है, एकदम फॉर्मेलिटी।
हाँ। कुर्की नहीं हुआ है,
सिर्फ उनको जो अपराधी हैं उनके घर वालों को यहाँ पे पुनर्स्थापित किया गया है कि हम कुर्की के बहाने से चलेंगे, आपको पुनः उस घर में रखवा देंगे और उसके बाद फिर आप अंजलि के अंजलि के बच्चे को, अंजलि को और जो हम दो भाई हैं हमारे परिवार को मार डालिए आराम से, फिर हम लिखेंगे, फिर गवाही अवाही वाला कोई नहीं रहेगा।
हाँ। हाँ। अच्छा अच्छा। हाँ। हाँ। अच्छा, यानी कि आप लगातार मीडिया में बात, बातें रख रहे हैं, जो भी आपके साथ घटना घट रहा है उस चीज़ को आप मीडिया में रख रहे हैं, लेकिन वो लोग चाह रहा है कि ना रहेगा बांस ना बाजेगा बंसुरी।
हाँ देखिए हमारे साथ दिक्कत ये है ना कि कोई भी बात हम रखते हैं तो उसको एविडेंस के साथ रखते हैं, साक्ष्य के साथ रखते हैं, तो इस बात को वो लोग झुटला भी नहीं सकते।
बिल्कुल। हाँ। हाँ।
अब गोलीबारी तो आप लोगों के सामने भी हुई थी कई दफा, लेकिन अभी बीच में थप थी, लेकिन 26 जनवरी के रात को हुई थी तीन गो, उस पे हमने, जबकि यहाँ पे चौकीदार साहब मौजूद थे, आसपास के सब भिंडा वाले यहाँ पे आ गए और बोले कि इस पे कंप्लेन कीजिए, यहीं पे फायरिंग हुई है।
बिल्कुल। हाँ। हाँ। अच्छा अच्छा। ठीक है। हाँ। हाँ। हाँ।
हमने थाना प्रभारी को सूचित किया तो ये यहाँ पे थाना प्रभारी आए लेकिन उनको गोली नहीं मिला, तो वो बोले देखिए ये केस फॉल्स हो जाएगा, ये वो आप लोग इस पे देख लीजिए जो भी करना है।
हाँ। हाँ। ठीक। हाँ। अच्छा अच्छा।
तो हमने आवेदन दिया, फिर उस पर कुछ हुआ नहीं, ठीक है।
ठीक। हाँ।
उसके बाद एक तारीख को रात को, एक फरवरी को रात को ग्यारह साढ़े ग्यारह बजे के आसपास यहाँ पे तीन चार फायरिंग हुआ और दो गोली थाना प्रभारी के द्वारा बरामद भी किया गया।
एक फरवरी को, हाँ। अच्छा। अच्छा अच्छा।
जो फायरिंग करने वाला था उसका हूबहू शकल आकाश गिरी, जो शशि भूषण गिरी का लड़का है, उससे मैच करता है और वो सीसीटीवी फुटेज में वो कैद है।
हाँ। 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 अच्छा अच्छा।
तीन से चार लोगों की संख्या है जो यहाँ पे आके फायरिंग कर रहे हैं।
हाँ। फायरिंग किया है।
उसके बाद जो शशि भूषण गिरी की बहन है रीना देवी, उसके द्वारा अभी आज की बात है, कुछ मीडिया कर्मी के सामने धमकी दी जाती है कि मुझे इशारा करके, इंडिकेट करके कि इसको दो दिन का अंदर गोली मारेंगे और ऐसी जगह गोली मारेंगे कि पता भी नहीं चलेगा।
हाँ। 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 अच्छा अच्छा। हाँ। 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 अच्छा। अच्छा।
उसका वीडियो भी है हमारे पास।
आपके पास वीडियो भी है।
हाँ,
अच्छा, इतना आपके पास लगातार आपके ऊपर लोग अथी लगा रहा है कि इनको मार दिया जाएगा। अच्छा, प्रशासन से आप इस चीज़ बात नहीं शेयर करते हैं
हर चीज़ शेयर करते हैं।
तो फिर प्रशासन क्या बोल रही है?
ले प्रशासन हमारे मरने का इंतजार कर रही है।
प्रशासन मरने की इंतजार कर रही है।
हाँ बिल्कुल बिल्कुल।
समझ सकते हैं कि यहाँ पे सूरज को अब तक तो चार महीना हो ही गया है, सूरज को तब तक न्याय मिला नहीं और यहाँ इनके कहना में लगातार ये भी आरोप लगा रहा है। आरोप क्या सच सच्चाई है, क्योंकि इनके ऊपर धमकी मिल रहा है लगातार कि इनको मार दिया जाएगा। दो दिन के इनको दिया गया है टाइम कि दो दिन के अंदर आपको मार दिया जाएगा। अच्छा, प्रभात कुमार यहाँ के स्थानीय प्रशासन है, उनको ये सब बात बताते हैं तो वो क्या बोलते हैं?
उनका कोई रिएक्शन नहीं रहता, उनको ऐसा लगता है कि मजाक चल रहा है, मजाक चल रहा है।
मजाक चल रहा है, यानी सूरज भी मजाक में ही मर गया है।
बस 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 बस। सूरज के पहले भी हम थाना प्रभारी से मिले थे, प्रभात कुमार से।
हाँ।
जो अपराधी हैं उसके खिलाफ हमने लमसम दर्जन भर मुकदमा उनको दिखाया था, लेकिन अभी भी जाइएगा ना तो अपराधी का घर का जो जाता है वहाँ पे थाना पर खूब आवभगत होता है, चाय पानी सब होता है।
हाँ। अच्छा। अच्छा।
आप सोचिए कि थाना प्रभारी और इनके घर वालों का क्या रिलेशन है।
हाँ, कहीं ना कहीं मिली भगत है। जब वहाँ पे चाय नाश्ता पानी जैसे आप बता रहे हैं वहाँ पे हो रहा है तो ये कहीं ना कहीं मिली भगत है, तो फिर आप लोग का तो जान के खतरा है।
बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। वो फुल हम आप ही इसलिए ना आपको बुलाए हैं, आपके माध्यम से लास्ट मैसेज दे देना चाहते हैं कि अगर हम कल मर जाते हैं या ख़त्म हो जाती है, क्योंकि देखिए अब तो हमारे जान का खतरा लमसम दस गुना बढ़ गया है, क्योंकि यहाँ पे थाना प्रभारी के द्वारा मतलब कि कुर्की के नाम पे इनके घर वालों को पुनर्स्थापित कर दिया गया है और ये शायद ये निर्देश भी दे दिया गया होगा कि ये लोग आ जा रहे हैं तो इस पर नजर रखिए और बाहर मरवा दीजिए, बातें खत्म हो जाएगा, हमारे भी सरदर्दी खत्म होगा।
हाँ। शिफ्ट करा दिया गया। हाँ। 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 अच्छा। समझ सकते हैं कि ये खुलकर बता रहे हैं कि प्रशासन यहाँ के जो भी स्थानीय प्रशासन है और जो अपराधी का घर है दोनों का मिली भगत है और मिली भगत के कारण शायद हमको मार दिया जाएगा, तो कहीं ना कहीं इसका सबसे बड़ा जिम्मेवार प्रभात कुमार होंगे। तो यहाँ के जिला के स्थानीय जो भी एसपी डीएसपी या जो भी लोग देख रहे हैं, प्लीज़ ऐसे ऐसे प्रशासन पे, ऐसे ऐसे अधिकारी पे जांच बैठनी चाहिए, क्योंकि जांच नहीं बैठेगी तो शायद जैसे सूरज को मार दिया गया और अब तक न्याय नहीं मिला, शायद इनको भी मार दिया जाएगा और कोई आवाज़ उठाने वाला नहीं रह जाएगा। भैया
अब बताइए कि एफआईआर देने के बाद एफआईआर नहीं होती है, गोली खोखा उठाने के बाद कोई कार्रवाई।
हाँ।
अच्छा ये बताइए, आपके थाना क्षेत्र के अंदर कोई गोलीबारी हो जाए और गोली खोखा वोखा बरामद हो जाए, थाना प्रभारी तुरंत संज्ञान में आ जाते हैं।
हाँ। हाँ।
अभी तक हम देखे हैं, है ना।
बिल्कुल।
कुर्की अगर तिरासी का किसी 302 के आरोपी का निकलता है तो उसकी कुर्की ढंग की की जाती है ताकि वो मजबूर हो जाए और गिरफ्तारी दे, अपना सरेंडर करे।
हाँ। हाँ।
इसमें ऐसा कौन सा मजबूर किया गया है? ये उकसाया जा रहा है कि आप और अपराध करेंगे तो आपका कुछ नहीं बिगड़ेगा, बस माल पानी देते रहिए, हाँ कुछ नहीं बिगड़ना है।
हाँ। अच्छा। अच्छा। यानी अपराधी का मनोबल बढ़ाया जा रहा है।
हाँ भैया, सारण में अभी एकदम यह चल रहा है, आप देखिए कितना बर्दाश्त हो रहा है।
क्या बोलिएगा यहाँ के डीआईजी साहब से, जो भी लोग देख रहे हैं बड़े पदाधिकारी, उनसे क्या बोलिएगा?
भैया SP साहब से, डीआईजी साहब से यही गुजारिश है कि हम जैसे को तो खैर अब नहीं बचा पाइएगा, क्योंकि हमारी जिंदगी मौत का तो फैसला थाना प्रभारी ने कर दिया है।
हाँ। हाँ।
कल जिंदा रहें कि मरें, क्या करेंगे क्या नहीं हो तो कल का कल पता चलेगा।
हाँ।
लेकिन प्लीज सारण को बचा लीजिए ऐसे थाना अध्यक्षों से, ऐसा थाना प्रभारी से।
अच्छा भैया, एक चीज और सुनने को मिल रहा है कि वो दो दिन तीन दिन के बच्चे को, जो अब तक नहीं जानता है कि हम कहाँ हैं, उस बच्चे को धमकी लगातार मिल रहा है कि उसको भी मार दिया जाएगा।
वो सब ढील है थाना प्रभारी और थाना थाना प्रभारी और प्रशासन का।
प्रशासन का।
अगर आप जो मुजरिम है उस पर शिकंजा कस दोगे, टाइट कर दोगे, उनको सही जवाब मिलेगा तो वो स्टैंड ही नहीं कर पाएंगे।
बिल्कुल।
जब आप उनको ढील दोगे, आप बोलिए कि आप माल देते रहिए, कोई दिक्कत नहीं है, आपका क्या बिगड़ेगा।
हाँ।
वही हो रहा है यहाँ पे।
यानी कि सब यहाँ पैसा का काम हो रहा है।
चार महीना हो गया हमारे केस में एसआईटी नियुक्त हुई थी, एसआईटी गठित हुई थी।
हाँ।
एसआईटी का फर्ज होता है ना जांच पड़ताल करके गिरफ्तारी करना।
बिल्कुल।
सारे अपराधी यही हैं, हर छठे सातवें दिन आके फायरिंग कर जाते हैं।
हाँ।
अब तो बल्कि इनके घर में आके रहते हैं, क्या पता एक बार भी प्रभारी आके इनके घर में रात को ढूंढे,
नहीं ढूंढे, नहीं ढूंढे।
कोई छापेमारी कुछ नहीं होता है।
यानी कि अब तो पहले डर था कि कहीं आ जाए किसी दिन या शाम को, लेकिन अब तो खुलेआम अपने घर पे रहेगा, कब आएगा कब किसको मार देगा। अब शायद अब अपने जान का रक्षा बंद कर दिया है। अब कब क्या होगा, कब किसका मौत हो जाएगा, अब किसी को पता नहीं है।
ये सिर्फ थाना प्रभारी सब ले दे के काम कर रहे हैं।
हाँ। हाँ।
और मौत क्या हो जाएगा, इन्होंने सौदा कर दिया है हमारा कि आप मारिए हम कुछ नहीं करेंगे।
अच्छा, समझ सकते हैं, खुलेआम बता रहे हैं कि मेरा मौत का सौदा कर दिया गया है, पैसा देकर कि आप खुलेआम मारिए, हम देख लेंगे कि जो होगा सो होगा। लेकिन ऐसे ऐसे यहाँ के अधिकारी पे जांच बैठनी चाहिए, क्योंकि अगर ऐसे होते रहे तो शायद हमारे सारण का क्या होगा नतीजा आप देख पा रहे हैं। बाकी जितने लोग वीडियो देख रहे थे वीडियो को शेयर कीजिए और बताइए कि यहाँ के जो भी प्रशासन है कितना सही है और कितना गलत।